आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही क्विक, इजी एंड डिलीशियस सी chicken curry की रेसिपी। बनाने में इतना आसान है कि कोई भी इसे बना ले और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले बनाने के लिए मैंने गैस पे कुकर रख दिया है। अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। Chicken, मटन या कोई भी अच्छी वाली सब्ज़ी बनानी हो तो आप सरसों के तेल में बनाएं, ज़्यादा अच्छी बनती है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे क्योंकि सरसों का तेल अच्छे से गर्म होता है तो फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। यहाँ मैंने आधा के जी प्याज को काट लिया है, साथ में तेज़ पत्ते, लाल मिर्ची, लहसुन ले लिया है। तो सबसे पहले पैन में तेज़ पत्ते डालेंगे, उसके बाद से छः सात लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। चार पाँच मैंने लाल मिर्ची ले ली है खड़ी, आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन जो खड़े मसालों के साथ chicken या मटन बनता है तो बहुत अच्छा लगता है। प्याज को भी मैंने थोड़ा मोटा मोटा ही काट के तैयार कर लिया है। मैंने यहाँ हाफ़ के जी प्याज लिया है, आप जितना chicken बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग प्याज ले सकते हैं। मैंने यहाँ हाफ़ के जी chicken भी लिया है तो उसके लिए हाफ़ के जी प्याज भी लिया है, क्योंकि पानी का इस्तेमाल हम बहुत ही कम करने वाले हैं। जब प्याज में chicken या मटन बनता है तो बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हमें मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छी तरीके से पकाना है सॉफ्ट होने तक। ढक के इसे चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। और चार पाँच मिनट बाद मैंने कुकर का ढक्कन हटाया है। प्याज जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, लेकिन हमें इसे थोड़ा सा और पकाना है। थोड़ा सा और पक जाएगा, उसके बाद ही हम इसमें मसाले या chicken ऐड करेंगे। तो प्याज को ढक के हम फिर से तीन चार मिनट के लिए और पका लेंगे, क्योंकि प्याज जब अच्छे से भुनता है तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसे भून लें। प्याज देख सकते हैं बहुत अच्छे से भुन गया है, काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है। प्याज जब ऐसे बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाए तब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसालों में मैंने हल्दी पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच chicken masala डाला है और आधा चम्मच Garam masala डाला है, फ्रेश कूट के Garam masala डाला है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मैंने इसमें काश्मीरी मिर्च वगैरह नहीं डाला है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा कलरफुल चीज़ें कम पसंद करती हूँ, तो अगर आप चाहें तो काश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तीखा कम होता है लेकिन कलर अच्छा आता है, बाकी उससे फ्लेवर में या टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आता है। अब यहाँ मैंने आधा के जी chicken को अच्छी तरीके से वॉश करके ले लिया है। अब हम इसे प्याज में डालेंगे। मसालों को मैंने दो मिनट के लिए भून लिया था। chicken मसाले ये सारी चीज़ें डालने के बाद दो मिनट के लिए भूना था। उसके बाद से हम इसमें chicken डालेंगे। अब हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है क्योंकि हमने जो सारी चीज़ें डाली वो सारी चीज़ें मैंने डाल दिया। अब हमें बस अच्छी तरीके से इसे भुनना है, पकाना है। तो सबसे पहले इसे मैंने अच्छे से मिक्स किया है। सारी चीज़ें अच्छे से मिलजुल गई हैं। अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर कर कम से कम इससे 20 से 25 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें।
और पूरे 20 मिनट बाद मैंने कुकर का ढक्कन हटाया, प्याज बिल्कुल सॉफ्ट हो गया और देख सकते हैं तेल भी बिल्कुल ऊपर आ गया है और chicken भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया, पूरी अच्छी तरीके से ये कुक हो चुका है। आप चाहें तो इस स्टेज पे भी खा सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, आधा कप के लगभग पानी डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर कर पानी वाला क्लिप मिस हो गया था। पाँच से सात मिनट और पकाएंगे और सात मिनट बाद ये हमारी बहुत ही डिलीशियस सी chicken curry तैयार है। इसमें मसालों को कुछ भी नहीं पीसना है, बिल्कुल खड़े मसालों में बहुत ही टेस्टी सी chicken curry बन के तैयार होगी। तरीका बिल्कुल आसान है, इसे देखते ही मतलब कोई भी बना सकता है और टेस्ट तो बहुत लाजवाब है। तो आप इस तरीके से एक बार chicken curry की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर मेरी आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन पे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलती हूँ ऐसी ही एक नए मज़ेदार recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, thank you.